नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल International Affairs पर। तो जी हाँ, आपने एकदम सही पढ़ा है, जापान ने ऐलान कर दिया है कि चीन और उत्तर कोरिया को अब उसी के इलाके में घुस कर मारेगा। आपको पूरी खबर विस्तार से बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आप लोग से निवेदन है कि यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप अपडेटेड रहे वर्ल्ड के तमाम खबरों से। तो दोस्तों, ये तो अब सबको पता है कि चाइना साउथ चाइना सी में अपना वर्चस्व बनाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है। इसीलिए चाइना ने ताइवान को अपने कब्जे में लेने के लिए उसे बार बार युद्ध की धमकी दी है और यदि चाइना ताइवान को अपने कब्जे रास्ते से हटा देता है तो फिर जापान की बारी आ जाएगा। हालांकि China Japan पर कब्जा नहीं कर सकता क्योंकि जापान का रक्षा अमेरिका के हाथ में है, लेकिन चाइना यहाँ पर जापान को बार बार टॉर्चर कर सकता है। हालांकि मैं आपको बता दूं कि जापान चाहे तो चाइना को उसी के इलाके साउथ चाइना सी में नानी याद दिला देगा, क्योंकि जापान की नेवी नौसेना साउथ चाइना सी के हर एक कोने से वाकिफ है। लेकिन जापान की एक मजबूरी के कारण Japan China पर एक्शन नहीं ले पाता है। आप सोच रहे होंगे कि आखिरकार जापान की क्या मजबूरी है कि वह चाइना पर एक्शन नहीं लेता है। तो मैं आपको बता दूं कि जापान के संविधान में यह लिखा हुआ है कि जापान किसी दूसरे देश पर हमला नहीं करेगा जब तक उस देश पर कोई हमला नहीं करता है। तो आप सोच रहे होंगे कि यदि जापान किसी देश पर हमला नहीं कर सकता है तो वह खुद की सेना क्यों रखता है, यहाँ तक कि जापान की सुरक्षा अमेरिका के हाथ में है। तो मैं आपको बता दूं कि जापान अपने सेल्फ डिफेंस के लिए अपनी सेना रखती है, जिसके कारण जापान की रक्षा बजट भी बहुत कम है। लेकिन अब जापान के नए प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा ने यह ऐलान कर दिया कि वह जापान की नौसेना या सेना या थल सेना, एयर सेना की और अपग्रेड करना करेंगे। आपको बता दें कि जापान के प्रधानमंत्री फूमियो किशिदा ने शनिवार को उत्तर कोरिया और चीन के खतरों का हमला हवाला देते हुए अपने देश के रक्षा क्षमताओं को मजबूत करने की कसम खाई है। Japan ground self defence force के कैंप असामा में 800 सैनिकों के सामने किशिदा ने कहा कि जापान के आसपास के सुरक्षा हालात तेजी से बदल रहे हैं। इसी को देखते हुए उन्होंने कहा कि रक्षा क्षमताओं को मजबूत करने के लिए हम दुश्मन के बेस पर हमला करने की क्षमता जैसे विकल्पों से इनकार नहीं करेंगे। वहीं फूमियो किशिदा ने बताया कि उन्होंने जापान के मध्यम अवधि के रक्षा कार्यक्रम के साथ साथ राष्ट्रीय सुरक्षा और रक्षा दिशा निर्देश की समीक्षा का भी आदेश दिया था। आपको बता दें कि उत्तर कोरिया ने हाल ही में ऐसे एडवांस रॉकेट का परीक्षण किया जिससे इस संभावना को बढ़ा दिया कि जापान की मौजूदा मिसाइल सुरक्षा अब प्रभावी हो सकती है। इससे सरकार को नए विकल्पों पर विचार करने के लिए मजबूर होना पड़ सकता है। जैसा कि मैंने आप लोगों को शुरू में कहा था कि नए विकल्पों में सरकार ने दुश्मन के इलाके में ही मिसाइल लॉन्च पर हमला करने की क्षमता शामिल की है। जापान का शांतिवादी संविधान सिर्फ आत्मरक्षा क्षमताओं की अनुमति देता है और खुद से किए जाने वाले हमलों को खारिज करता है। वहीं जापानी सरकार जिन विकल्पों को बात कर रही है उन्हें तभी इस्तेमाल किया जाएगा जब यह तय हो जाए कि जापान पर हमला हो रहा है। किशिदा ने कहा कि हम इस बात की अनदेखी नहीं कर सकते कि उत्तर कोरिया ने हाइपरसोनिक मिसाइल और ट्रांजेक्टरी शिफ्टिंग मिसाइल जैसे नई तकनीकों को कैसे विकसित किया है। जापानी प्रधानमंत्री ने टोक्यो और सैतामा प्रांत के बीच एक कैंप में अपने भाषण के दौरान चीन को लेकर अपनी चिंताएं साझा की है। जापानी प्रधानमंत्री ने कहा कि पारदर्शिता के अभाव में अपनी सैन्य सैन्य शक्ति को मजबूत करते हुए चीन एक तरफा यथास्थिति को बनाने की कोशिश कर रहा है और साथ ही होने उन्होंने कहा कि हमारे सशस्त्र बलों के लिए सबसे अहम कर्तव्य जापान की भूमि, जल और हवाई क्षेत्र की दृढ़ता से रक्षा करना है और देशवासियों की संपत्ति और जीवन की सुरक्षित बनाना है। खैर, आपका क्या राय है इस पूरे घटना पर? आप अपना राय कमेंट में जरूर बताएं और इस तरह खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल International Affairs को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप अपडेटेड रहे वर्ल्ड के तमाम खबरों से। जय हिंद, जय भारत।